पिगना हर्ता श्री गणेशा, श्री गणेशा, श्री गणेशा गणेश का क्रूत अपने चरम पर पहुंच गया है नाथ, आ वहाँ जाईए और गणेश को शांत करने का उपाई कीजिए पुत्र गणेश, शांत हो जाओ पुत्र, अपनी स्वास से मेरा किर्चाव बंद करो कप्ती निरलाज असर, तुम जीवित रहने के योग यह नहीं हे प्रमदेप, माता, मैं आप दोनों की पूजा से अत्यंत प्रसन्न हुआ आप दोनोंने अपनी भक्ती के उदाहरन से ये स्थापित कर दिया कि यदि व्यक्ती का उद्देश पवित्र हो, उसका हिरदय निर्मल हो तो फिर कोई भी बुरी शक्ती उसके लक्ष प्राप्ती में बाधा नहीं बन सकती क्योंकि जिनकी विचार शुत है, निर्मल है, भगवान भी उनी का साथ देने के लिए प्रेरित होते हैं आप दोनों की भक्ती से प्रसन्न होकर मैं आप दोनों को संपन्नता का आशीश देता हूँ ये सभी तो मात्र सांसारिक वस्तुएं हैं, जीवन में सुख पाने के लिए इने प्राप्त करना आवश्यक भी है किन्तु भोग के इन वस्तुओं से अत्यदिक मोह करना उचित नहीं आप दोनों इनका आनंद उठाते हुए भी अपनी भक्ती और निष्ठा को सदा बचा कर रखिएगा क्योंकि मनुष्य जीवन का परम लक्ष्य तो मोक्ष की प्राप्ती है और जो भगवान की भक्ती से ही संभव है मेरा आशीश सदैव आपके साथ है किन्तु मुझे अभी यहां से प्रस्थान करना होगा माता आप दोनों का कल्यान हो भगवान के लिए उसका भक्ती सर्वोच आपके साथ है दुर्बुद्धी मेरे भक्तों को पीड़ा देकर तुमने बहुत बड़ा अपरात किया है जिसका दंड आप तुम्हें अवाश्य प्राप्त होगा आप आप नंए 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 उस कर हुँ उस कर दोली सक आय कर दोतलत Meansson प्रत्थम पुज्य गणेश, अब मेरे जीवन तो मिट रहा है, कें तो अभी ये शत्र तो नहीं मिटी है, मेरे बाद मेरे पुत्र तुमसे युद्ध करेगा, उसके पस्चात, उसके पुत्र, ये युद्ध इंडिरंद चलता रहेगा, इस युद्ध को तुम कभी समात नहीं कर सकोगे, पुम्नावश युद्ध युम्नावश युद्ध! हुआ किली है दो जुआ किली हुआा जो दो便ख़ किली है जुआ किली हwehr तुआ किली हुआ by the min पमड़त किपै किरी दो वाएड़िप Hamburg किली हम चुआ किली हो फुआ किली— बाएड़ भ 열क अ sì अ 창ाउ अल रह कनेश का कुरूथ अपने चरम पर कहुच गया है कनेश का कुरूथ तो कर्शना के रूप में जाहो ते शाओ में दुहने दो रहा है नाथ गनेश इतना क्रोधीत क्यों है मैं बिंती करती हूँ आवाँ जाईए और गनेश को शांत करने का उपाय कीचिए इतना क्रोध इतना क्रोध मुझे कैसे आ गया और क्यों मुझे क्रोध के इस आवे को धामना होगा फूपाजी यहाँ है वो अवश्य यहाँ शांती स्थापित कर देंगे पुत्र गनेश शांत हो जाओ पुत्र इतने क्रोधित क्यों हो तो मैं सभी को गड़ेश के विरुद्ध कर दूँगा मैं गड़ेश को ऐसा क्रित्त करने पर विवश कर दूँगा कि सभी उसको आयूग महादेव पुत्र मान ले जैसे अभी तक मैं रहा हूँ प्रतीत होता है फुपा जी की बातों का प्रभाव मेरे दूसरे प्रतिरूप योद्धा गनेश पर हो रहा है वो शांत होता दिख रहा है पुत्र गनेश इतना तु साहस कि कोई मेरा सामना करे मेरे समक्ष आकर मुझे टोके इसका दंड अवश मिलेगा आपको पुत्र गनेश शांत हो जाओ पुत्र अपनी स्वास से मेरा के चाओ बंद करो यह हो क्या रहा है गनेश जी ब्रह्मดेव को अपने बीतर क्यों किच रहे है गनेश जी अपने विक्राल योद्धा रूप में है । यह कैसा नर्थ करने जा रहे स्रिश्षी के रेच नहीं है वरमदीर यदि उन पर संकत आया तो समस्त पुत्र गणेश यह क्या कर रहे हो तुम आपने मुझे टोका क्यों क्यों टोका आपने मुझे यह गणेश जी ब्रह्मदेव के प्रती इतने कठोर क्यों हो रहे है यह कैसा खोधावेश होनका यह क्या कर रहे है गणेश जी गणेश ने तो जैसे निश्चे कर लिया है वो श जांत नहीं होगा मेरा ग्रोध भी शांत नहीं होने वाड़ा गणेश रुख जाओ कुत्र गणेश ब्रह्मदेव को मुक्त कर दीजे अनित आनर्थ हो जाएगा नहीं करूंगा कतापी नहीं करूंगा रुख जाएगे गनेश जी शांत हो जाईए रुख जाएगे गनेश जी रुख जाईए गनेश जी रुख जाईए जी गनेश की सूर ने मुझे अपने भीतर खीच लिया तो मैं इस अनंत आंदिकार में समाईथ हो जाऊँगा चल्छेश जीश दाईगे जी झाँख जाईए जीश गाईएगे जास्वारे गनेश जीशे जीशे जीश तकाईएए जीशनी जीशे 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 कुछ कहा ही ने तो फिर ये ये स्वार किसका है एक और गनेजी यहाँ दो दो गनेजी कैसे उपस्तित है ये ये कैसे संबव है गनेश गनेश शान्त हो जाओ ये क्या हो गया है मुझे क्रोद के ऐसे भीशन आविग में क्यों बहा जा रहा हूं मैं नहीं मुझे शीक्र कुछ कर इस क्रोद के उन्मान अन्यथत जिसकिसी शक्ति के भी प्रभाव में हो मैं उससे स्वयम को मुक्त होना होगा प्रो बहना हो टding क्या होगा प्रो भार अंध यन्मार शुप्धिड़ होगा ठाले कि शुप्ता कर दोटत शुप्तisha और गोटती के एस्लीग का प्रोद का एस यह यह कैसा अनर्थ करने जा रहा था मैं क्या क्या हो रहा था यहां फूपा जी क्या मैंने आपको हाँ अपने ग्रोध के आवेग में तुम फूपा जी को खशती पहुचाने का प्रयास कर रही थे मुझे क्षमा कर दीजिए फूपा जी ज्यात नहीं अचानक किसके प्रभाव में क्रोध के ऐसे अतिरेक में बह गया मैं क्षमा कर दीजिए मुझे गनेश ततकाल अपनी वास्तिवी कवस्था में आओ अभी इसी क्षण कनेशिया आप दो रूप में प्रकट होगे और क्यों सूरी देप मेरे भकतो ने मेरी पुझा का संकल्प किया था किंटों असुर दुरबुद्धी उनके संकल्प में विगमत पन्पन कर रहा था तो मैं वही अपने भकतों के साथ रुख गया जिससे वो निर्विगन अपनी पुझा संपन्पनन कर सके किन्तु मेरा विक्राल योधा स्वरूप इस संकट को मिटाने के लिए दुर्बुद्धी का अंत करने के लिए यहां प्रस्तुत हुआ गनेश जी आपकी लीला तो अद्भुत है आपने एक भक्त की भक्ती का मान भी रख लिया और दुर्बुद्धी रूपी संकट का भी अंत कर दिया धन्य है आप यदि भग्वान भक्तों की रक्षा नहीं करेंगे तो संसार में धर्म की सत्ता कैसे स्थापित होगी गनेश जी अब जब दुर्बुद्धी का अंत होई चुका है क्यूंकि वायू देव जब तक मैं अपने क्रोद का कारण समझ नहीं लेता तब तक मैं अपने क्रोद स्वरूप को स्वयम से विलग रखना चाहता हूँ ताकि किसी के भी प्रभाव से मेरा क्रोद अन्यंत्रित हो जाए तो मैं अपने मूल रूप से स्वयम को शांत रखकर अपने क्रोध पर नियंदरन पाने में सक्षम रहूं और अपने भक्तों की रक्षा करना तो हमारा प्रधम कर्थम कर्थव्य है किन्तु अभी ये कर्थव्य शेश है गनेश जिसका उलेक अभी तुमने किया तुमारे भीतर अचानक उत्पन होने वाले क्रोध का श्रोध शिक्र ग्याद करना भी अतियावश्यक है पिता श्री आप इसके चिंता मत केजिए ये तो मैं स्वयम करने जा रहा था उचित है पुद्र आत्मचिंतन से ही अपने कार्यों का उचित मुल्यान करने में सक्षम होते हैं अपनी भूलों को समझ कर अपने दोशों का निवारन करने के लिए प्रेरित होते हैं इसलिए मैं तुम्हें आत्मचिंतन के लिए एकांत में छोड़ता हूँ पूपा जी मुझे अपने कृत्ति के लिए गलानी कम होगी यदि पोत्र तुम्हें गलानी करने की कोई आवश्यक्त नहीं है मैं तुम्हें ख्यमा कर चुका हूँ पूपा जी फास्तविक्ता में मेरा अनुरोध तो ये था कि आप मा से इस विश्या में कुछ ना कहें अन्यता वो मुझे कही मेरे प्रीय भोजन मोदक से वंचिद ही ना कर दें महादेव ब्रह्मदेव अब हमें भी चलना चाहिए प्रनाम प्रभू प्रनाम प्रभू कनेजी अब हमें भी प्रस्थान करने की अनुमती दीजी प्रणाम प्रणाम गणेश ये क्या कर रहे थे तुम क्या हो गया है तुम्हे फूफा जी की साथ ऐसा व्यवहार क्यों किया तुमने फूफा जी की साथ ऐसा व्यवहार क्यों किया तुमने ये तुम्हे स्वयम भी समझने में ऐसा मर्थ हो कि मुझे पर अचानक किसका प्रभाव चा गया था क्रोट से कुछ भी प्राफ्त नहीं होता गणेश उसे सदा नियंत्रन में रखना चाहिए तुम मुझे समझा रहे हो तुम? स्मरन नहीं जब चंदरदेव के साथ वो गटना गटेत हुई थी तब कितने आवेशित हुए थे तुम? तब मैं भी तुम्हें इसी प्रकार उलाहना दे सकता था ना? मैंने अपने इच्छा से कुछ भी नहीं किया मेरे इस कथन पर विश्वास क्यो नहीं करते हो तुम? मुझे ग्यात नहीं अचानक क्या हुआ था मुझे? अन्यथा, क्या मैं कलपना में भी फूपा जी को शती पहुचा सकता हूँ? बोलो, हाँ, ये तो तुम सर्वता उचित कह रहे हो ये अपार क्रोध का चक्र तो कुछ समय से निरंतर चल रहा है किन्तु अब हमें इसके मूल में भी जाना होगा हाँ, क्योंकि ये घटना क्रम कहां जाकर थमेगा, किसे ग्यात है? कल चंद्रदेव पर तुमने क्रोध किया आज मैं क्रोधवश फूपा जी को ही निगलने चल दिया तो कल तुम मामा जी को अपना आहार बनाने भी पहुच सकते हो फिर क्रोधवश तुम इंद्रदेव, सूर्यदेव और अन्य सभी देवताओं को भी शती पहुचा सकते हो और तो और स्वयम भहिया पर भी आकरमन कर सकते हो मैं नहीं तुम, मैं अर्था तुम समझ गया, समझ गया, हम दोनों एक ही तो है चलो इसकी चर्चा छोड़ो, ये बताओ, तुम क्या, अभी भी क्रोध से प्रभावित हो नहीं ये, ये क्या कर रहे हो तुम, और क्या, तुम्हारे क्रोध को जागरित करने का प्रयास कर रहा हूँ कहो, क्रोध आया तुमें? अब मैं भी तुमसे वही प्रश्न करता हूँ क्यों, क्रोध आया तुमें? नहीं, ऐसे तो हम दोनों को ही क्रोध का अभास नहीं हुआ तो इसका आर्थ है, हमारे क्रोध के मूल में कुछ और है और इसका रहस्य शीग्र ग्याद करना होगा हमे वह तो है, किन्तों यह हम कैसे ज्याद करेंगे वास्त्विक्ता में उनके दो ही पुत्र है कुमार कार्थिकेजी और प्रथम पूज्य गनेश्ची जिनके चन्दिवस्काउट सफ यहां आज कैलाश में मनाया चाहाँ गनेश का चन्दिवस्काउट महादेव का प्रिये पुत्र गनेश्च तुम मुझे पूछ रहे थे ना क्रोध का अभास हुआ क्या तो हाँ अब हुआ मुझे अत्यांत क्रोध का अभास अत्यांत क्रोध का गनेश को पुना क्या हो गया है ये ऐसा व्याभार क्यों कर रहा है ओ ओ तो क्रोध का श्रोध ये लाल धूमर है और ये धूमर तो आकाश मार्ग से अवतरित हो रहा है जहां आकाश इसके प्रभाव से रक्तवर्नी हो गया है जब हमें ये ग्यात हो ही गया है तो विलम किस बात का हमें यथा शीगर वहां पहुचना चाहिए जो भी इस क्रोध का कारण है अब वही इसके परिणाम का भागी बनेगा मैं तो उसे मसल्ले के लिए आतुर हो रहा हूँ क्या है वो गडिश उसका सामर्थ क्या है प्रथम पूजी की उपाधी प्राप्त की है उसने क्योंकि महादेब का पुत्र है वो यही है उसके प्रती सभी के इसने ही का कारण किन्तु मैं भी तो महादेब पुत्र हो तो मैं अपना अधिकार अवश लूगा, वो सब छेन लूगा कड़ेश से, जो उसे प्राप्त है, उसके पिता का स्ने, उसका उचपद, देवताव में उसका स्थान कड़ेश, अभी मेरे प्रिकोप से सामना कहा हुआ है तुम्हारा क्रोध किसी से भी भूल करवा सकता है, इसलिए क्रोध पर नियंतरन आवश्यक है